जय हिंद दोस्तों, आपका अपना YouTube channel free knowledge 1998 में स्वागत है। दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी वीडियो की अपडेट समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको ये सूचना दे दूं कि आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई है। हाँ दोस्तों, जिस वैकेंसी का आपको बहुत दिनों से इंतज़ार था वो वैकेंसी बस कुछ ही दिनों में आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, Mp police की वैकेंसी आने वाली है जिसका आपको काफ़ी दिनों से इंतज़ार था। तो चलिए दोस्तों मैं अब आपके आपको इसके ऑफिशियल notification की ओर ले चलता हूँ। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि Mp police की वैकेंसी बस आने ही वाली है। तो दोस्तों आप भी अपने मोबाइल पर पर्सनल एग्जामिनेशन बोर्ड ये करके सर्च करना, तो आप भी आपने अपने मोबाइल पर इसकी notification देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, आपको ये यहाँ पे दिख रहा होगा कि सूचना पुलिस मुख्यालय गृह पुलिस मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत आरक्षक संवर्ग की भर्ती हेतु भर्ती परीक्षा 2020 के संबंध सूचना। तो विज्ञापन पे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तो ये इसका ऑफिशियल notification है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ इसके और आगे की जानकारियाँ देता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या योग्यता है और आयु कितनी मांगा है इस Mp police में, आपको ये सब डिटेल बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। पुलिस मुख्यालय गृह पुलिस मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत आरक्षक वर्ग की भर्ती हेतु भर्ती परीक्षा 2020 से संबंध सूचना। पुलिस मुख्यालय भोपाल के पत्र क्रमांक पत्र क्रमांक भोपाल दिनांक 22/10/2020 के तारतम्य के आरक्षक संवर्ग की भर्ती परीक्षा के संबंध में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा परीक्षा आयोजित संबंधित निम्नानुसार संभावित तिथियां निर्धारित की गई हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर फर्स्ट नंबर ऑप्शन पे दिया है विभागीय नियमों एवं परीक्षा संचालक के संबंध में विस्तृत नियम पुस्तिका प्रकाशन की संभावित तिथि। तो संभावित तिथि 25/11/2020 को है दोस्तों। अब मैं आपको बताऊं कि online form यहाँ दूसरे नंबर ऑप्शन पे दिया है कि आवेदन ऑनलाइन आवेदन पर आमंत्रित करने की तिथि। तो दोस्तों इसका notification 25/11/2020 को जारी होगा और इसके आवेदन करने की तिथि 24/12/2020 से इसका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा, आमंत्रित किया जाएगा। और तीसरे नंबर पर ऑप्शन दिया है कि आवेदन पत्र भरे जाने की अंतिम तिथि, अंतिम तिथि इसकी 7/1/2021 तक अंतिम तिथि होगी और इस, इसके फॉर्म भरे जाएंगे 24/12/2020 से और इसका notification जारी किया जाएगा 25/11/2020 को।
और चौथे नंबर पे दिया है आवेदन पत्र संशोधन किए जाने की तिथि। इसका एडमिट कार्ड या आवेदन पत्र दोस्तों बारह एक दो हज़ार बीस को आ जाएगा। और परीक्षा की तिथि भी निर्धारित की गई है। परीक्षा की तिथि दोस्तों इसमें इसमें डेट भी दी गई है परीक्षा की तिथि की छः तीन दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ किए जाएंगे। तो दोस्तों आपको मैंने बताया है कि पच्चीस एक पच्चीस ग्यारह को इसका notification जारी होगा, चौबीस बारह को online form भरे जाएंगे और आवेदन पत्र भरे जाने की अंतिम तिथि सात सात एक दो हज़ार इक्कीस को है और आवेदन पत्र संशोधित किए जाने की अंतिम तिथि बारह एक दो हज़ार इक्कीस तक है और परीक्षा की तिथि छः तीन दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ किए जाएंगे। मैं आपको नीचे और पढ़ के सुनाने जा रहा हूँ दोस्तों। उपरोक्त समस्त तिथियां पूर्णतः संभावित है, जिसमें आवश्यकता अनुसार परिवर्तन संभव है। तो इसमें परिवर्तन भी संभव है। इसमें आपको पद में भी परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं कि ऐसा नहीं कि सिर्फ चार हज़ार पद ही है, चार हज़ार पद से ऊपर भी वैकेंसी आ सकती है। इसमें साफ लिखाना हुआ है, विभाग से प्राप्त मांग पत्र अनुसार पदों की कुल संभावित संख्या चार सौ है, जिसमें परिवर्तन भी किए जा सकते हैं। नीचे आप वेबसाइट में देख सकते हो दोस्तों, इसका इसका notification आपको मिल जाएगा। अब मैं इसमें पद की बात करूं दोस्तों, मैं इसमें पद की बात करता हूं। यहाँ दिया हुआ है विभाग से प्राप्त मांग पत्र अनुसार पदों की कुल संभावित संख्या। तो दोस्तों Constable Radio की बात करूं तो पहले इसमें Constable Radio की वैकेंसी है, ओपन के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए और होम गार्ड के लिए फीमेल और टोटल। तो दोस्तों यहाँ पे ओपन के लिए टोटल अड़तीस पोस्ट है, ओबीसी के लिए अड़तीस पोस्ट है, एससी के लिए इक्कीस और एसटी के लिए सत्ताईस और ईवीएस के लिए चौदह। तो इसमें ओनली टोटल पोस्ट रहेगी दोस्तों एक सौ अड़तीस। अब मैं बात करूँ Constable GD की, तो दोस्तों सबसे ज़्यादा फॉर्म Constable GD से ही भरे जाएंगे। और Constable GD में आप देख सकते हो open, ex serviceman, home guard, female, total post इसकी है दोस्तों तीन हज़ार आठ सौ बासठ पोस्टें हैं। तो आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज ओपन की है दस सौ तैंतालीस, ओबीसी की है दस सौ तैंतालीस, एससी की है छः सौ सोलह, एसटी की है सात सौ बहत्तर, ईबीएस की है तीन सौ तीन सौ सत्तासी। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा फॉर्म Constable GD से ही भरे जाएंगे, आप ये देख सकते हो। और आयु की मैं बात करूं दोस्तों तो आपको आयु कभी पढ़ के दिखा देता हूं। आयु सीमा, आयु की गणना दिनांक एक अगस्त 2020 से ही की जाएगी। सेकंड ऑप्शन है वर्दीधारी पदों हेतु आयु सीमा का निर्धारण शासन द्वारा जारी आदेश के अनुरूप किया जाएगा एवं यह आयु सीमा जो शासन द्वारा वर्दीधारी पदों हेतु निर्धारित की जाएगी उस आयु सीमा में आने वाले अभ्यर्थी को वर्दीधारी पत्र हेतु पात्र मान माना जाएगा। आयु सीमा में अधिकतम छूट दोस्तों, अब आयु सीमा की बात करता हूँ।
आयु सीमा की बात करूं दोस्तों तो पुरुष आवेदक आरक्षित वर्ग के लिए 18 से 33 वर्ष है। ये एस टी एस सी के लिए होगा दोस्तों, और ये पुरुष के लिए है और ये महिला के लिए, पहले पुरुष के लिए 18 से 33 वर्ष तक है और महिला आवेदक आरक्षित वर्ग और तीसरा नंबर आरक्षित श्रेणी पुरुष महिला आवेदक दोनों के लिए 18 से 38 वर्ष, ये 18 से 38 वर्ष है और ये है 18 से 33 वर्ष। और शासकीय नियम मंडल स्वदेशी संस्था के कर्मचारी एवं नगर पालिका इन सब के लिए 18 से 38 वर्ष हैं। तो दोस्तों आप इसमें बहुत सी छूट दी गई है आयु में, तो मैं अपनी वीडियो के लास्ट में पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप इसको आराम से रोक रोक कर पढ़ भी सकते हैं वीडियो में, या फिर मैं इसमें पीडीएफ डाल दूंगा, आप पीडीएफ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक ज़रूरी सूचना बताना चाहता हूं कि Mp police में अभी सुनने को आया था कि पहले फ़िज़िकल होगा फिर उसके बाद रिटर्न होगा। तो दोस्तों इसका अभी कोई चयन नहीं किया गया है। यदि ऐसी कोई जानकारी मुझे मिलती है कि इसमें पहले फ़िज़िकल होना है उसके बाद रिटर्न होना है, ऐसा कुछ मुझे पता चलेगा तो मैं आपको ज़रूर वीडियो के माध्यम से आपको वो बता दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे शेयर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों आप, आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूं कि Mp police और दिल्ली पुलिस के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देने वाला हूं जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, जिससे मुझे अच्छा लगता है कि आप मुझे सपोर्ट कर रहे हो या फिर मेरी वीडियो देख रहे हो। एंड दोस्तों बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। जय हिंद दोस्तों।